Hello students, good morning and welcome to online theory. Welcome to the session of Hindi current affairs. तो शुरुवात करते हैं आज अपने पहले questions से. हमारा पहला question है, निम्नलिखित में से किस सिराज के शहरी परिवहन को आवास और शहरी मामलों के मंत्राले से पुरस्कृत किया गया है? आपके पास option है, option A, Odissa, option B, Delhi, option C, Tamil Nadu, या option D, Maharashtra. इस question का सही उत्तर है option number A, यानि की Odissa. Capital Region Urban Transport यानि की CRUT की प्रद्योगी की संचालत और नागरिक अनुकूल मो बस सेवा को Urban Mobility India समेलन और Expo 2019 में सर्वश्रेस्ट सिटी बस सेवा पर योजना पुरसकार मिला है. यह शहर की सीमा के भीतर सार्वजनिक परिवहन प्रणाली को पुनर जीवित करने की दिशा में एक सार्वजनिक नीजी भागिदारी पहल है. वर्तबान में मो बस का प्रति दिन औसत 80,000 से अधिक यात्रियों का है जो एक वर्ष पहले लगबग 19,000 प्रति दिन था और October 2019 में यह एक लाग सवारियों तक पहुँच गया है. इसके अलावा एक छोटी सी जानकारी है. राजधानी शेत्र शेहरी परिवहन का मुख्य उद्देश नीजी वाहनों द्वारा भीड को कम करना है और स्वच गतिशीलता को आगे बढ़ाने के लिए 50 इलेक्ट्रिक वसे इसमें जोड़ी भी जाएंगी. यहाँ दर क्लियर हैं, बढ़ते ही अगले क्वेशन की ओर. हमारा अगला क्वेशन है, आई यू सी एन की रेड लिस्ट के अनुसार सुमात्रन राइनो गंभी रूप से खत्रे में हैं. हाल ही में, निमनलिखित में से किस देश में वे विलुप्त हो गए हैं? आपके पास अगर आपको आंसर पता है, तो आपमें कमेंट में लिखे बता सकते हैं. इस क्वेशन का सही उत्तर है, आप्शन नमबर A यानि की मलेशिया. सुमात्रन राइनो दो सिंग वाले राइनो का सबसे छोटा और अन्तिम रूप है. हाल ही में, मलेशिया में अन्तिम जीवित सु WWF यानि की World Wide Fund for Nature संगरक्षन के अनुमानों के अनुसार, दुनिया में केवल 80 सुमात्रन राइनों ही बचे हैं. IUCN Red List के बारे में हम कुछ पॉइंट्स जानते हैं. 1964 में स्थापित प्रकृति की Red List के खत्रे की प्रजातियों के संगरक्षन के लिए, अंतिरास्ट्रिय पशु, कवक और पौदों की प्रजातियों के व्याश्विक संगरक्षन की स्थिती पर दुनिया का सबसे व्यापक सूचना स्त्रोत बनने के लिए विक्सित हुआ है. IUCN Red List का उप्योग सरकारी एजेंसियों, वन्य जीवन विभागों, संगरक्षन संबदित गैर सरकारी संगर्टनों जिसे हम NGO कहते हैं, प्राकितिक संसादन नियोज को सैक्षिक संगर्टनों, छात्रों और व्यवसाय समुदाय द्वारा किया जाता है. तो याद रखेंगे ये जो सुमात्रन राइनो है, ये IUCN की Red List में आ चुका है, तो ये कहां से है? मलेशिया से. बटे हैं अगले question की और question number 3. Question number 3 है, Main Streets Across the World Report 2019 को किसके द्वारा जारी किया गया है? आपके पास option है, option A, कुष्मैन और वेक फिल्ड, option B, Industries Peak, option C, Wolf Street Journal, या option D, New York International. इस question का सही उत्तर है, option number A, यानि की कुष्मैन और वेक फिल्ड, Main Streets Across the World अपने प्रमोक किराए मूले द्वारा दुनिया भर में उच्च सड़कों को रैंक करती है. वर्ष 2019 में दिल्ली का खान मार्केट दुनिया का बीस्वा सबसे महंगा खुदरा स्थान बन गया है. होंग कॉंग में, कॉर्जबे में, दुनिया में सबसे महंगा खुदरा स्थान है. कुष्मैन और वेक फिल्ड, वेश्विक संपत्ती सलाकार, Main Street Across the World रिपोर्ट जारी करते हैं. यहां ते क्लियर हैं, बढ़ते हैं अगले question की और अगला question है, question number 4, Scottish Open Purus एकल किताब किसके द दामबी श्रीकांत, option B, प्रनीत साई, option C, लक्ष सेन, option D, परुपली कश्यप. इस question का सही उत्तर है, option number C, यानि की लक्ष सेन. बाडमिंटन में भारत की लक्ष सेन ने Scottish Open पुर्षों का एकल खिताब जीता है. तीन महीने में अपना चौथा किताब हासिल करने के लिए प्राजील के गोर कोलो को हराया, लक्ष सेन ने डच ओपन में अपना पहला BWF Super 100 किताब जीता है. तो इनका नाम हम याद रखेंगे लक्ष सेन Scottish Open मेल में. ठीक है? यहाँ तक clear है, बढ़ते हैं अगले question की ओ, यान option A, Spain, option B, Germany, option C, Canada, या option D, America. इस question का सही उत्तर है, option A, यानि की Spain. विश्व के नमबर एक खिलाडी, राफिल नाडाल ने कनेडा के डेनिश शापा वालोव के खिलाफ फाइनल जीता है और Spain के लिए छटा Davis Cup किताब जीता है. 2019 के लिए Davis Cup Madrid में आयुजित किया गया है, यह tournament पूरशों की टेनिस में प्रमुक अंतरास्ट्रिय टीम्स परधा है, यह अंतरास्ट्रिय टेनिस महासंग ITF द्वारा संचालित किया जाता है, और प्रती वर्ष, नॉक आउट प्रारूप में प्रतीस परदी देशों की टीम इस क्वेशन का सही उत्तर है, आपके पास ओप्षिन है, कोलेजन, ओप्षिन बी, कोरोनिन, ओप्षिन सी, सिक्रेटा गोगिन या ओप्षिन बी, एक्टिन इस क्वेशन का सही उत्तर है, आप्षिन नंबर सी, यानि की सिक्रेटा गोगिन CSIR यानि की Center for Cellular and Molecular Biologics के फग्यानिकों ने पाया की एक प्रोटीन सिक्रेटा गोगिन मुटापे से प्रेडित मधुमे में इंसुलीन की क्रिया को बढ़ा कर रक्त शरकरा के स्तर को वेनमित करने में मदद कर सकता है सिक्रेटा गोगिन मदुमे के खिलाफ चिकित्सिय शम्ता के साथ एक कार्यात्मक इंसुलीन बादेकारी प्रोटीन के रूप में कार करता है यह एक प्रोटीन है जिसे SCGN जीन द्वारा इंकोड किया गया है यह प्रोटीन कैल्शियम बाइनिंग प्रोटीन है जो साइटोप्लाजम में पाया जाता है ठीक है तो इस प्रोटीन का हम नाम याद रखेंगे बढ़ते हैं अगले क्वेशन की ओर यानिकी क्वेशन नमबर सेवन क्वेशन नमबर सेवन है रास्ट्रे सांखे की कार्याले के अनुसार 2019 की दूसरी तिमाही में शहरी बेरोजगारी दर क्या है आपके पास ओप्शन है ओप्शन A 9.5% ओप्शन B 10% ओप्शन C 11.6% या ओप्शन D 9.3% इस क्वेशन का सही उत्तर है ओप्शन नमबर D यानिकी 9.3% रास्ट्रे सांखे की कार्याले सांखे की और कारिक्रम कार्यान वेन मंत्राले के अनुसार 2019 की दूसरी तिमाही यानि जन्वरे से मार्च के लिए शहरी बिरोजगारी दर 9.3% है जो पिछली चार तिमाहियों में सबसे कम है जबकि एपरिल जून 2018 में 9.9% जुलाई सितंबर 2018 में 9.7% और ऑक्टबर दिसंबर 2018 में 9.9% थी तो इस संक्या को हम याद रखेंगे बढ़ते हैं अगले क्वेशन की हो यानि की क्वेशन नंबर 8 क्वेशन नंबर 8 है रास्ट्रे सांखे की कार्याले NSO द्वारा घरेलू सामाजिक उपभोग सिक्षा सर्वेक्षन के बारे में निम्लखित कतनों पर विचार करें यहाँ पे आपको दो कत्थन दिये गए हैं और आपको बताना है कि उनमें से सही विकल्प कौन सा है आपकी पास पहला कत्थन है अब आपको यहाँ पे सही विकल्ब चुनने हैं आपके पास ऑप्षन हैं ऑप्षन A केवल 1, ऑप्षन B केवल 2, ऑप्षन C एक और 2 दोनों, ऑप्षन D न तो 1 और ना ही 2 इस क्वेशन का सही उत्तर है ऑप्षन नमबर B यानि की केवल दूसरा ऑप्षन रास्ट्रिय सांखिकी कार्याले NSO सांखिकी और कारिक्रव कार्यान वयन मंत्राले ने रास्ट्रिय नमूना सर्वेक्षन NSS के 75 दोर के हिस्से के रूप में घरेलू सामाजिक उपभोग सिक्षा पर एक सर्वेक्षन किया है साथ वर्ष और उससे अधिक आयो के व्यक्तियों में साक्षर्ता दर 77.7% थी यह ग्रामीन इलाकों में 73.5% और शहरी छेत्रों में 87.7% थी ग्रामीन चेत्रों में 15 वर्ष और उससे अधिक आयू के व्यक्तियों में 30.6% ने माद में किया उससे उपर के सिक्षा पूरी की है जबकि शहरी चेत्रों में यह 57.5% ही रह गई है यहां तक लिया रहे बढ़ते हैं अगले क्वेशन की ओर क्वेशन नमबर 9 क्वेशन नमबर 9 है मद्द प्रदेश सरकार ने राज सरकार की नौकरियों में रास्ट्रियों और अंतर रास्ट्रे पदक विजेता खिलाडियों को कितने परसंट आरक्षन देने की गोशना की है आपके पास option है option A 5%, option B 10%, option C 2% या option D 7.5% इस question का सही उत्तर है option नमबर A यानि की 5% मद्द प्रदेश सरकार ने रास्ट्रियों और अंतर रास्ट्रिय पदक विजेता खिलाडियों के लिए राज्य सरकार की नौकरियों में 5% आरक्षन की गोशना की है गौालियर के कंपू में छेत्रिय उलम्पिक खेलों में इसकी गोशना की गई है केंद सरकार के विभागों और मंत्रालियों में ग्रूप C में स्पोर्ट्स परसन के लिए 5% आरक्षन है इसके लावा एक और information है मद्य प्रदेश सरकार राज सरकार को विक्रम पुरसकार विजयताओं को प्रदान करती है जो राज में सर्वोच खेल पुरसकार है तो यहां ते क्लियर है बढ़ते हैं अकले और आंतिम क्वेशन की ओर हमारा आंतिम क्वेशन है मिस्टर यूनिवर्स 2019 के रूप में निमलखित में से किसे ताज पहनाया गया है आपके पास option है option A, काई ग्रीन option B, चित्रेश नटेसन option C, सुहास खामकर या option D, प्रेमचन डोगरा इस question का सही उत्तर है option number B यानि की चित्रेश नटेसन केरल के रहने वाले चित्रेश नटेसन ने दक्षिन कोरिया के जेजू दीप पर आयोजित ग्यारवे विश्व बॉडी बिल्डिंग और फिजिक स्पोर्ट्स चैंपियनशिप में मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीता है वह यह उपलब्दी हासिल करने वाले पहले भारतिये है टीम चैंपियनशिप में भारत ने दूसरा स्थान हासिल किया है तो आज का करंट अफिर सेशन यहीं भी खत्म होता है अगले दिन फिर मिलेंगे 10 नए और इंपोर्टेंट क्वेशन के साथ तब तक, stay tuned to Online Theory and don't forget to like and subscribe. Thank you.